नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे रमादान T10 कप का मैच जो खेला जाएगा FM vs HKZ के बीच। बहुत ही शॉर्ट और क्विक रिव्यू सा वीडियो होगा, ठीक है, जहां पे हम लोग बेसिकली आइडियली जो मुझे लग रहा है इस मैच में ना थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग टीम कौन है, एफएम। बट जनता क्या कर रहे हैं ना, इनके वन साइडेड टीम बनाएंगे, बट इनमें से भी ना एक प्लेयर है जो रिसेंटली रमादान T20 कप जो हुआ है ना सेम ग्राउंड पे, उसमें अच्छा परफॉर्मेंस करके आया था, ठीक है। सिलेक्शन उनका बहुत लेस है, कौन सा प्लेयर है मैं बताऊंगा। पूरा वीडियो अगर ध्यान से आप अंदर देखोगे तो आप एक बेटर टीम खुद अपने से क्रिएट कर पाओगे। बट स्टिल मैं क्या करने वाला हूँ, मैं ना फाइनल अपडेट आपको दूंगा कहाँ पे, टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम जुड़ जाना वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से, जहाँ से आपको ज्वाइन हो सकते हो टेलीग्राम, और जहाँ पे मिलेगा आपको फाइनल अपडेट इस मैच का। और इसके बाद क्या मिलेंगे रमादान T10 के बाद मिलने वाला है MCL Mizoram T20 का कवरेज, और उसके बाद रोमानिया T10 के कवरेज। अगर आप लोग चाहोगे तो कमेंट करके बताओ क्या आपको खेलना है रोमानिया T10, एंड हाँ अगर और भी डोमेस्टिक मैचेस खेलना है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम जुड़ जाना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उससे आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो फॉर फ्यूचर अपडेट्स, या फिर कमेंट सेक्शन में जो लिंक है उससे भी ज्वाइन हो सकते हो। Same link comment section and video में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। लिंक काम नहीं किया तो सर्च कर लेना एट द रेट लगा के @teamsfdf, कहीं पे स्पेस मत लगाना। तो आता हूँ मैं इस मैच के analysis में, लाइक करके स्टार्ट रखना गाइस। शारजा यूएई पे होगा ये वाला मैच, जहाँ पे 100 से 110 average score. FM I think अगर बैट फर्स्ट करेंगे तो अच्छा रन बनेगा। लास्ट मैच में एफएम से जो जो बंदा ओपनिंग किया था या फिर टॉप ऑर्डर में खेला था ना, मुझे नहीं लगता ऐसा होना चाहिए। ये टीम स्ट्रॉन्ग है, अगर इनका जो कैप्टन है ना वो ढंग से खिलाएगा टीम को तो। HKZ ठीक ठाक पिक है, बॉल फर्स्ट करेगा तो इनके बॉलर्स ले लेना क्योंकि इनके पास ठीक ठाक लेवल के बॉलर्स है, ठीक है। HKZ से हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखो खलीलुर रहमान और शामिल रमजान ने ना लास्ट मैच में मैच फिनिश कर दिया था, मतलब ये दोनों मिलकर ना मैच खत्म करके आया था। जनता क्या करेंगे, इन दोनों को लेंगे। मैं मना नहीं कर रहा हूँ लेना इनको क्योंकि ये बॉलिंग कर सकते हैं, बट ऐसा नहीं कि ये हर बार आपको बॉलिंग कराएगा। अब देखो रिसेंटली क्या हुआ है, रिसेंटली रमादान हुआ है जहाँ पे ना शमील रमजान बैटिंग से ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस दिया था, बट चार मैच में ना केवल चौदह का एवरेज से इनका रन था। ऊपर से क्या है मालूम है, थोड़ा सा स्लो खेलता है बंदा। लास्ट मैच में शुद्ध शायद बारह तेरह बॉल में उन्नीस रन खेला था, ज़्यादा रन चाहिए नहीं था। ये बंदा अच्छा खेला है तो इनको आपको बैक करना पड़ेगा। शामिल रमजान मैं मानता हूँ कि टीम में रखो, कैप वीसी नहीं भी बना सकते हो और बना भी सकते हो, ऐसा नहीं कि मस्ट भी कैप वीसी है, ठीक है। अब देखो इस टीम से ना ये एक बंदा है जिनका सिलेक्शन बहुत लेस है क्योंकि लास्ट मैच में इनको बैटिंग मिला नहीं, बट इसने ना सबसे ज़्यादा रन बनाया था लास्ट रमादान T10 में, सॉरी रमादान T20 में इस टीम से, और इनका स्ट्राइक रेट भी हाई था। मैं मानता हूँ कि ऐसे प्लेयर्स को ना आपकी टीम में रखना चाहिए, ठीक है। रमादान T20 में अच्छा खेला था जहाँ पे ये बंदा भी खेला था, इन्होंने चार मैच में जहाँ पे चौवन बनाया था, इन्होंने चार मैच में ना सैंतालीस के एवरेज से एक रन बनाया था, तो डेफिनेटली आपकी टीम में इस मैच में पंत होगा। आदिल मेयो जिन्होंने रमादान टी ट्वेंटी में चार मैच में कुछ रन बनाए थे और विकेट इनका था दो ही केवल, ठीक है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करा लेता है। फरहान नजर का था चार मैच में केवल एक विकेट और साठ रन, बट ये जो प्लेयर है ना अब्दुल गफ्फर, देखो अब समझो रिकॉर्ड कैसे गाइस यूजफुल होता है। ये बंदा लास्ट मैच में बॉलिंग अच्छा किया था, विकेट एक ही मिला था, बट इनका रमादान टी ट्वेंटी में ना आठ विकेट था। अच्छा प्लेयर है, बट ये बॉलिंग कब करते हैं मालूम है? पावर प्ले में करते हैं। आइदर ओपोनेंट मारेगा या फिर विकेट दे के जाएगा, ऐसे टाइम में ये बॉलिंग करेंगे। कैफ रंजानी, ये बंदा आपको डेथ में करते हुए दिख सकता है। लास्ट रमादान टी ट्वेंटी में चार मैच में चार विकेट, लास्ट मैच में तीन विकेट आपकी टीम में होना चाहिए। बट बिकॉज ओपोनेंट थोड़ा सा स्ट्रांग है तो बॉल फर्स्ट होता है तो कैप्टन बनाओ, वाइस कैप्टन बनाओ, मना नहीं करूंगा। अगर थोड़ा सा बॉलिंग सेकंड होता है, आई I mean mean, अगर फर्स्ट इनिंग्स में इनका बैटिंग होता है और टीम कम रन बनाते हैं तो यूज ज़्यादा होगा नहीं इनका, तो सेकेंड इनिंग्स में मत बनाओ, फर्स्ट इनिंग्स में कैप से बनाओ। हैदर अली टीम में रखना चाहिए कब? फर्स्ट इनिंग्स में, सेकंड इनिंग्स में रोटेशन कर सकते हो। अंसर अनस मुस्तफ़ा ज़्यादा कुछ खास लगे मुझे नहीं। Ali Raza last series Ramadan T twenty में ना तीन मैच में चार विकेट निकाला, ये इस मैच में पंत होगा ओवर हैदर अली, ठीक है। कौन? अली रजा, यूज़ करना गाइस। और ऊपर से ना हैदर अली एक पावर प्ले में डालेगा, एक डेथ में डालेगा, ये ना एक मिडल ओवर में डालेगा, एक डेथ ओवर में डालेगा। ओपनिंग बॉलिंग कौन है? अब्दुल गफर, हैदर अली, आदिल मेयो। डेथ में कैफ, अली रजा, हैदर अली। हैदर एक पावर प्ले और एक डेथ में डालेगा, एक ये मिडल ऑर्डर में डालेगा मिडल ओवर्स में, एंड एक डालेगा डेथ ओवर्स में, ठीक है। एफएम, अब देखो एफएम ना लास्ट मैच में क्या किया था, इनको बहुत कम रन टारगेट मिला था, तो इनसे ये जो बंदा है ना कैप्टनसी करा रहा है कौन, सैफ जंजुआ, इसने ना ओपनिंग आया था किसके साथ, अलीशान शराफू के साथ। आइडियली आना नहीं चाहिए, अगर आएगा तो विकेट लॉस होगा एकदम से पक्का मान के चलो, क्योंकि ज़्यादा कुछ खास बैट्समैन नहीं है। बट अलीशान शराफू के साथ ना आइडियली ओपन आना चाहिए अब्दुल शकूर, जिनको लास्ट मैच में भेजा नहीं गया। मे भी कम रन था तो शायद बोला आप थोड़ा रुक जाओ, हम लोग थोड़ा प्रैक्टिस कर लेते हैं। इसने रमादान में अच्छा खेला अलीशान शराफू, यूएई का इंटरनेशनल प्लेयर है गाइस, आप बोल सकते हो कि अंडर 19 भी खेल चुका है यूएई के लिए और इंटरनेशनल स्टार है, ठीक है। वित्य अरविंद, अलीशान शराफू, बासिल हमीद सब अंडर 19 प्लेयर्स है। अब्दुल शकूर छः मैच में 233 रन है। जौहर फरीद, ये बंदा ना रमादान टी ट्वेंटी में ओपनिंग कर रहा था, 144 मैच रन बनाया था छः विकेट के साथ, एज अ ओपनर प्ले कर रहा था अब्दुल शकूर के साथ। लास्ट मैच में बैटिंग नहीं मिला, बात अलग है, बट ये बैटिंग से कमाल का हिटिंग कराता है, बॉलिंग से भी विकेट निकाल सकता है, तो डेफिनेटली बॉल फर्स्ट हो या फिर बैट फर्स्ट हो, बैट फर्स्ट हुआ तो गाइस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैप वीसी रहेगा, क्योंकि तब ना ये बैटिंग से परफॉर्मेंस दे पाएगा। मोहम्मद उस्मान अच्छा बैट्समैन है, यूएई के लिए इंटरनेशनल खेल चुका है, फिलहाल इनको चांस ज़्यादा मिलता नहीं है, बट अच्छे प्लेयर है, बैट फर्स्ट ज़्यादा बेटर है compare to bat second. Umer Ali last match में दो विकेट निकाला था, दो ओवर डालेगा बट दोनों पावर प्ले में डाला था। रमादान टी ट्वेंटी में ना इन्होंने पाँच मैच में केवल चार विकेट निकाला था, तो मैं मानता हूँ टीम में रखो, कैप वीसी बनाओगे, बॉल फर्स्ट तो बनाओ, बॉल सेकंड में मत बनाओ। नीचे से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है ना फराजुद्दीन, ये स्पिनर है और स्पिनर को ना अपने टारगेट करता है कि बहुत ज़्यादा मैं मारूँ, और इन्होंने ना रिसेंटली जो C B F S T twenty हुआ था ना उसमें बहुत ज़्यादा भयंकर बॉलिंग किया था, तो डेफिनेटली आपकी टीम में होना चाहिए, कैप से बना सकते हो। कमर अवान लास्ट मैच में एक ही ओवर डाला था, मैं कंसिस्टेंटली नहीं बता पा रहा हूँ, मतलब ये कंसिस्टेंटली ना बॉलिंग करेगा, ऐसा मतलब कुछ गारंटी नहीं है हर मैच में। और एक ओवर वाले बॉलर को ना मैं प्रेफर थोड़ा सा कम करता हूँ। और नसीम अकरम अच्छे प्लेयर है, चार मैच में चार विकेट निकाले थे लास्ट सीरीज़ में। कौन सा सीरीज़? रमादान में। लास्ट मैच में भी एक विकेट निकाला था। इंपॉर्टेंट बात क्या है, बंदे ने दो ओवर डाला। ओपनिंग बॉलिंग कौन है? उमेर अली, नसीम अकरम, जहर फरीद। डेथ में जहर फरीद, नसीम अकरम, उमेर अली है गाइस। और गाइस इस टीम से ना अगर कैप वीसी बनाना है इस मैच में, मेरा मानना है कि बैट फर्स्ट हुआ तो आग बंद करके जहर फरीद, बैट सेकंड हो रहा है मतलब बॉल फर्स्ट हो रहा है, फराजुद्दीन खराब पिक नहीं रहेगा क्योंकि एक आधा विकेट तो इनको मिल ही जाएगा। उमेर अली एक डिसेंट पिक है, बट अगर रिकॉर्ड देखोगे रिसेंट, मेरे हिसाब से ना इनका जितना कैपेबिलिटीज़ है उनसे कम परफॉर्म कर रहा है, अंडर परफॉर्मेंस रह रहा है, तो शायद मैं ना बनाऊं। ये रहेगा मेरा फिलहाल अपडेट, जहाँ पे ना मैंने वीसी बनाया, फराजुद्दीन को कैप्टन बनाया, जहर फरीद को, अलीशान शरफू है हमारे पास, हमारे पास है उमेर अली, मोहम्मद उस्मान है। देखो मैंने यहाँ पे चार प्लेयर लिया जो जहाँ से ना आपको के रमज़ान है हमारे पास, एस रमज़ान। अब शामिल जी के ना इनको हम लोग रोटेट कर सकते हैं एस रमज़ान को, ठीक है। जनता इनके पीछे भागेंगे। मैं बता रहा हूँ कि बॉल फर्स्ट हुआ तो रख लो, बॉल सेकेंड हो रहा है रिस्क टेकर हो तो ड्रॉप करो या फिर रोटेट करो। रोटेट मतलब एक टीम में लो, एक टीम में नहीं, दो टीम के साथ स्मॉल लीग खेलो। अगर नहीं चला तो आपका एक टीम तो एकदम से बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करेगा, अगर चल गया तो आपका एक बैकअप टीम विन करेगा, जहाँ से ना आपका 40% प्रॉफिट तो आएगा। तो ये मानता हूँ मैं थ्री मेंबर्स में मैं अक्सर ये चीज़ करता हूँ। फिलहाल मैंने नसीम अकरम को लिया। ये रहेगा मेरा फिलहाल इस मैच का अपडेट। देखो अलीशान शराफू और उस मोहम्मद उस्मान ना बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग कैरेक्टर है, क्योंकि अगर बहुत ध्यान से आप सोचोगे ना, इसको अगर बैटिंग सेकेंड हो रहा है तो आइडियली इनको बैटिंग ज़्यादा आना नहीं चाहिए। लास्ट मैच में ये जहाँ भी खेला था, आइडियली मेरे हिसाब से इनको और इनको ओपनिंग आना चाहिए, या फिर गाइस इनको और इनको ओपनिंग आना चाहिए। One down Alishan Sharafu, two down Mohammad Usman, मेरे हिसाब से ये होना चाहिए इनका बैटिंग ऑर्डर। बट लास्ट मैच में बिकॉज शराफू ओपनिंग आया था तो मुझे लगता है शराफू ही ओपन करेंगी करेंगे अब्दुल शकूर के साथ। वन डाउन आएंगे जवर फरीद, टू डाउन मोहम्मद उस्मान, कुछ ऐसा हो सकता है। और हाँ, जो कैप्टन है ना वो तो गाइस कुछ भी करा रहा है, तो ये मैच थोड़ा सा रिस्की है इन रिस्पेक्ट ऑफ कौन कहाँ पे बैटिंग करेगा, तो आप चाहो तो रोटेशन करके यूज़ कर सकते हो। ये रहेगा मेरा फिलहाल इस मैच का अपडेट। इस मैच का और फ्यूचर मैच का अपडेट टेलीग्राम पे मिलेगा, तो टेलीग्राम जुड़ जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you guys, मिलते हैं मैच टाइम पे।